इंडिया जो हमसे आगे निकल गिया है ना वह देखें उन्होंने अपनी यूथ को थोड़ा सा वह किया है इस्टेब्लिश किया है और उनको सपोर्ट किया आई टी सेक्टर में सबसे उपर है इंडिया आप देखें इस पेस में नासा में भी है और अभी गूगल का सीओ भी इंडिया का यह देखें के साफ से तो मुंबई तो बहुत काफी ही आगे इन्हों ने जो चंदरियान मिशन बेज़े हैं कितने का बेज़े हैं हम लोग उते हैं कि तो मांग रहें दूसरे मुमालिक से हमें इतने मिल जाए और फिर बड़े ढ़िठाई से हम यह भी कहते हैं का चंद्रियान्टू हमें खुश होना चाहिए हमें इसले के तरक्तिर कि में आई खुश होना चाहिए हैं कि ऊप पेतर हैं थो नहार के जाते रहते हैं Pierce क्राची से कहीं ज़्याद आगे तरकी के अंदर हैं आप यहां की पाकिस्तान स्टेडिस की बुक दिखा दें तो हमारे बंदे सारे हमारे हीरो लगते हैं आप इंडिया की कभी स्टेडिस यह वाली पढ़ लें तो आपको इंडिया के बंदे सारे इंडिया के हीरो लगेंगे तो आप जो पढ़ेंगे वही समझेंगे बाई आला ना करें मैं नफरत नहीं करता हुमां की हवाम से अवां की आवब हम से नफरत कर जिया कर तो मेरे को को बोचाना है कि इंडिया को कल होना चाहिए नोचे नहीं हुए तो मैं उसके अगैंस्ट इपसे उपर है इंडिया, आम देखें, स्पेस में, नासा में लाइज घैयलेंट ही, मिशन मून व improvements भी गुगलत भी आपका इंडिया गई है। और इस तरीके ने इंडिया और पाकिस्तान ही उना पाकिस्तानी में उससे शायद हो सकता उतना ही यह उससे ज्यादा टैलेंट है लेकिन आप उनको सपोर्ट तो दें आप उनको वह तो दें आपने यह देखें कि इस साल 2022 यह तेज़ में आई टी सब्सक्राइब कर लिए तो आप आपने यूथ को तोड़ा सा सपोर्ट दें त इस पोगवयार्मिन्ट की बडरी दीमेदार ही है लेकिन की सिरफ गवचासे वो आगे यह मेरी समझ में नहीं आता है मतलबालوعमेंट भी तो हममें से बन्ती हैं आपको ब 기ृते निकलता है बहता है उपर आकर आके वह कहां चले जाता है पूरा टैलंट दूसरे मुल्ध में जाके या औस्ट्रेलिया में जाके यहां पे सर्वेसिस दे रही है अपनी वो है टैलेंट यानी क्रीम टैलेंट हमारा निकल के बार आके बार चला जाता है यहां पे नहीं रहता है पाकिस्तान के लिए काम नहीं हम करना चाहते हैं या पाकिस्तान में उसरी कैसे दस लाग भी टैक्स दे रहा है तो उसको एक प्रॉपर फैसिलिटीज नहीं मिल लिए हॉस्पिटाइल नहीं मिल ले एजुकेशन आप दूसरे मुलक में जर्मनी में चले जाएं फ्री एजुकेशन और इतनी भैतरीन कॉलिटी की एजुकेशन के बंदा बोलते के प्राइव सोच तो मैं भी रखता हूँ कि बाहर सर्वेसिस बहुत अच्छी मिलती हैं इंडिया की भी देखा जाए तो अच्छी मिलती है लेकिन जर्मनी वगरा वहां पे मिलती है लेकिन हमारे यहां की आवाम की बहुत बड़ी कम्यूनिटी है जो टैक्स भी तो नहीं देती ना आच तक पाकिस्तान की इस्ट्रीक अंदर किसी ने अब दे पाँस साल पूरे नहीं करें भाई वजिर आजम ने कोई एक हमारे पॉलिटिशन जाते वह सब कुछ भी आते वह बहुत पांस साल की तैयरी करते हैं पहुत साल का सोचो यूद का सोचो और सोचो जो तरकी तो क्या वो सिरफ उनकी गौर्वर्मेंट की वज़ा से आगे कैया किराची के लोग इसके ओपर क्या सोच रखते हैं या कि इंडिया सिरफ गौर्मेंट बेहतर होने की वज़ा से वहां के पॉलिटिशन थो महां के अब मैं क्या बोलू है हदसे जाथ बहुत खराब पॉलिट है क्योंकि करॉप्शन वहां पर एक हदसे काफी जाद है लेकिन उनका जो सिस्टम है उनका जो सारा प्रोसीजर है सिस्टमेटिक वे में हो चुका है उनका उनकी जो से अकॉंटिबिल्टी है काफी बेहतर है शायद इस वज़ज़ और दूसे नमबर पर उनकी अगर अतनी ज़ाद है नुमाय नहीं होती है हमारे यहां तो अब यह मिसाल है ना इन्होंने जो चंद्रियान मिशन बेजा है कितने का बेज है हम लोग उते हैं कि तो मांग रहे हम दूसरे मौमालिक से हमें इतने मिल जाए और फिर बड़े ढटाई से हम यह भी कहते हैं जैसे उ कराची की अगर बात करें बड़ी तदाद में लोग कराची में जो लोग इसमें रहते हैं जिने महाजिर कहा जाता है वह इंडिया से माइगरेट करके यहां बहुत है बहुत है आप लोग साथ मिलके रहो कारोबार करो सब कुछ करो करोबार आप तो एक बिजनस मैं हैं ट्रेड हमारी तरफ से बंद की गई एमरान हां साथ नुकसान हमें हुआ कराची हुआ कराची हुआ पाकिस्त Ci CHRIS होगा ना भाई न कि unle की भाई कार ओया और ku हो जाए या इसरी के से कुछ हो तो मैं उसके अगेंस हूं वड़ी अच्छी बात किया है आप इसके ओपर क्या कहना चाहेंगे यह नफरतें यह दूरियां यह बिल्कुल साथ मतलब लाहूर से बिल्कुल साथ यह कराची से भी वन जो लोग कहते हैं ना कि हम इंडिया को खतम कर दें और यह कर दें तो वो लोग पहले तो यह जान ले कि इंडिया में जितने हिंदू नियों से तीन गुना जादा मुसल्मान हैं पाकिस्तान की निजबत पाकिस्तान की निजबत हैं पाकिस्तान की निजबत डबल मुसल्मान हैं या आप देखे यह सोच हमने खुद की हमारे अंदर लाई गई है बड़े पॉलिटिशन के थुरू हमारे अंदर लाई गई है हमें दुश्मनी बनाई गई है दिखाई गई है और सिखाई गई है आप यहां की पाकिस्टन स्टेडिस की बुक दिखा दें तो हमारे बंदे सारे हमारे हीरो ल देखें तो श Basket कई एसे एकि वह यहा यहन को हमने जिरो में बदर को बना रख्या और को को एसे एक को नहीं बोड़ा धिया पर एक प्रक्राइब गरें है ईह तो ल。 मे constancy ऐारी था धार्ज़ आमरे चिए बना यह आर देखें चिंहें दो लेवल भी तो अपोना चाहिए ना यहां पर एजुकेशन भी तो लोगों पो प्रोवाइड होनी चाहिए ना हर बंदा आप दस लोगों को पकड़के देखने तो दो बंद एजुकेटेड मिलेंगे यानि असी परसन इलिटरेटी सीड चल लिए यहां पर तो आप पेने से भी तो बंदा जिन्दा रहता है ना ईक्सान तो हमें हो रहा है उनका माल पिर कभी किसी कंट्री में रुका नहीं है भी फिदाने की शकग सकते हैं कि अभी कि यह रहा न्युक्सान फार कि यहां नूक्सान पीकिम सभी यहां साँ नुक्सान दोनों का हो रहा है हमें इस तरीके से ट्रेड के हमाले से देड़ें तो सारे मुलकों से ट्रेडिंग एक्सपोर्ट्स हमें फूल आन रखनी चाहिए इंपोर्ट्स हमें तोड़ी सी कम करनी चाहिए जिस तरीके देखें, average calculate करें, आप 10 को उठा लेंगे, तो बाकियों को देखें, क्यों वहां पे आवाम है, कितनी वहां पे washroom वगरा की भी facilities नहीं है, वहां पे ये भी तो सब चीजे नहीं है, नो डोट वहां पे poverty बहुत ज्यादा थी, लेकिन अभी 2-3 दिन पहले ये 4 दिन पहले की report आ आप की तरफ जाना चाहरा है, अब मेरे ये पार 9 है तो मैं 8 करने की चाहूँगा, एट 7 पर जाना चाहरा है, बैतर से बहतरीन करूँगा, आप मैं नीचे की तरफ तो नीचे की तरफ जा रहा है, वह नीचे की तरफ जा रहा है, और वह मैं खाली politicians को नहीं बोलूँगा, आवाम का भी थोड़ा सा मसला है, आप लाओर में देखें तो सुबह दुगाने खुल जाती है, 8-9 बजे, यहाँ पर दुगाने खुलती है, 12 एक बजे, ठीक है, और हमें भी आलमोस ऐसे ही है, लेकिन ओवराल हमें ये कनून बनाना चाहिए, देखें, अलेक्टरिसिटी क जो हमारे इतना जो मसला चला है, बेल्स वगेरा आ रहें, इशू आ रहें, जब अलेक्टरिसिटी का बहरान है, तो एक कानून ऐसा होना चाहिए, कि सेम टाइम पर दुगान खुले, और सेम टाइम पर कानून के, यहाँ पर कानून कोई फॉलो नहीं करता, पाकिस्तान से क 32 टेक्स वेक्स लगा के उपर भी पहुंच जाता और यह बिलिंग पर डिपेंड करता है, मतलब अगर कमर्शल है तो उसका और ज्यादा होगा, और ज्यादा होगा, यह 32 रुपे चल रहे हैं, मैं खुद भी एक बड़ी बिलिंग अदा करता हूं, तो मुझे पता है, हमार पहासोर पर यह बाई ने जो बात की, हम्से हमें रिलेशन बेहतर करने चाहीं और इसमें सिरफ हम ब्लेम करने, गॉर्मिट, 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 पontली का भी काफीात fé면 कसूर है, अश्लाम अलेकूं, सर आप का नाम? म Уपना कुरैशी, क्या करतें जाद, बिजिनस मंबई एक होता था आज मंबई और कराची में डिफिरेंस अगर देखेंगे वो कितना देखते हैं और हो गें पार्किंग प्लाजस है नहीं इस वज़ा से पब्लिक को बड़ी प्रावल्म है और यहां के हुकमरान यह चाहते हैं कि अवाम जो है वो बस दबीर है मसायल में ताकि कि किसी और मुसले पे आवाज न उठा सके आपको नहीं लगता कि यह पाकिस्तान का सबसे बड़ा है यहां पर कितनी development है क्या difference लेक्ते हैं क्या बहुत जब होगी जब इंट्रस्ट लिया जाएगा इसको बढ़ाने के लिए कोशिश की जाएगी पबलिक के लिए कुक्त काम करने की मंबई में क्या आप समझते हैं कि development हुई है मंबई तो मैंने देखा नहीं है लेकिन बहुत जो टीवी बगारा पर देखा है तो अदर हो सकता है कि development बेतर हो तो लहोर के अलबता में यह confirm है पता क्योंकि यह जाते रहते हैं लहोर नो डाउड कराची से कहीं जादा आगे तरकी के अंदर है यह चीज़ की तो मैं भी गरंटी देता हूं हास और पर इंफरस्रक्टर की अगर बात करें तो काफी हाँ तक बेहतर नजर आता है अच्छा थर यह बताएं यहां पर अगर एवरिज लैंड की बात करें क्या प्लाट का रेट चलता है एवरिज मतलब जैसे हमारे लहोर में एक आवरी चलता है किसी भी टाउन में यह किसी भी हुआ हूँ कि लहोर में तो ऐसी पास मैंने कभी शायद बच्पन में भी नहीं देखी हो असल रीजन यह है कि यहां की अबादी बहुत ज्यादा है और पबलिक को रहने के लिए जगा चाहिए मज़ीद अबादी बढ़ी जा रही है पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं कराची जौब करने के लिए बिजनस करने के लिए बज़़ो महत आता है हूंँ एक जमाना था कि कराची बड़ा सस्ता शहर हुआ करता था अब सुरत्याल यह है कि गरीब को भी खाना खाने के लिए कम से कम 6-700 रुपे चाहिए तो हजार रुपे की द्याड़ी लगा कि 6-700 का खाना खा जाता है बचे का क्या बिचारे को बचों को क्या खिलाया और धर क्या भीजे तो मामला तो इसलिए ज्यादा खराब है कि यहां पर नॉर्मली जो है स्टेंडर्ड और लिविंग बेतर वरना इनक मंदीर को रिसनली डिमॉलिश किया गया जिसके वाले से हम बात भी करते नजर आ रहे हैं क्या मिल जुलके रहते हैं हिंदू, मुस्लिम, सीख, एसाई यहां पर आपको फसादा आती या कुछ इस रांग से होते नजर आते हैं इस तरह का कोई डिफरेंस नहीं है कराची में जादा है, एक कही बास आपको में छोटा मोटा हो सकते हैं, है होते हैं, वो तुनों कम्यूरीटिस या तीनों कम्यूरीटिस के अंदर कोई ना कोई डिफरेंस रहता है're लेकिन इसका यह मतलब नि एक फसादाद, फसादाद नहीं होते है हम आपसे पुछे हैं कि किराच्छी के लोग इंडिया के बारे में क्या सोच लाइक किया ऊपिनियन रखते हैं अगर मैं पूछ maple की मिघ्र लेंडिया के इंडिया की का इंडिया की डिवेलफ़美味 से है हाँ इसमें थोड़ी सी ड्वाइड यह आ गई है कि अब लोग जो बहार से आते हैं यूरोप अगारा से अमेरिका से उनका स्टेंडर्ड ऑफ लिविंग यह वहां के हिसाब से है और वो से स्टाइल का कल्चर अपनाने की कोशिश करते हैं यहां की देखे-देखी भी बारा है इंडिया या दूसरे जितने भी मुमालिक आस्पडोस के हैं वो पाकिस्तान से कहीं ज्यादा तरकी इसलिए कर गए हैं हाँ लहोर इस्लामाबाद छोड़के बाकी शहर जितने भी हैं वो बिचारे डिप्राइवड हैं उनके साथ हाँ उनके साथ बराबरी का लई है कि नहुरन ले टा लेकिन कराची के लोगों की सोच बी जानना चा इसना नहीं और पाकिस्टान बनाये हैं ना ना पाकिस्तान मना तो इसलाम के नाम पे तहां लेकिन यहां पे इसलामी कवानीन कोई नहीं है ज्यादा तर वही इंडिया वाले कवानीन यहां यहां पे नाफिज हैं हमारा जो आइन मनाया गया उसके अंदर भी 90% चीज़ें जो सेकुलर हैं इंफेक्ट यूरॉप अमेरिका औ और मैंने नहीं यह महसूस किया कि कहीं पे भी हमारे यहां चलते फिरते आपको नदर आ जाएगा कोई भी हिंदू जा रहा होगा कुछ से कोई इसाई जा रहा है तो यहां पे कोई इसको डिफरिंशेट नहीं करते हैं ठीक हो गया अच्छा लास में बास मुझे बता दें क कि जिस तरीके से पुरी दुनिया में कभी कराची का नाम था बिजनस के हवाले से हमारे जो हुकमरान हैं हमारे लीडर हैं कुछ डालर के लिए कुछ बिलियन कुछ मिलियन डालर के लिए कभी आई एम एप के पास जाते हैं कभी कहीं जाते हैं हम अपने ही इन सीटीज को कर कराची हो गया यह इस तरह के जितने भी सिटीज हैं इन के ओपर अगर फोकस करें स्टील मिल के ओपर फोकस करें तो आपको लगता है कि हमें कहीं किसी से मांगने की जुरूत पड़ेगी असल में बराबरी नहीं है कराची वाले पूरे पाकिस्तान का सिक्स्टे फाइफ टू और ऐसे कई कंट्रीज हैं जिनकी अबादी शायद कराची से काम है जिनका रखबा जिनका एरिया शायद कराची से काम होगा बड़ी ड्वैलप्ड है वो उसकी रीजन यही है कि उन्होंने फोकस किया है कि जो जो शहर या जो कम्यूनिटीज जहें वह जादा टैक्स प्रो कराची पर एक तो यह बड़ी ना-इस नाइसाफी कराची को इसमें प्राइटी देनी चाहिए जो शेहर जादा टैक्स दे रहा है उसके पर उनीचाहें जाथा ओनी चाहीः और इससे फायदा कराची का सिर्फ नहीं होगा यह पाकिस्तन का फायदा होगा इवन जो हम ब्य अभी जिस एरिया में मजूद हूं फिर कुछ बेहतर हैं अगर हम सदर वाली साइट पर जाएं अगर हम वह थोड़ा वो दूसरा अंधरून वाली साइट पर जाएं हम वहां पर देखते हैं कि वह खंडर नमा बिल्डिंग्स हैं जो देखने के लाइक नहीं है मलब देख एक और वागी मैंटेमस पर दिया यह दो देखने के अंदर यह जादा बेहतर महसूस ओगा प्लान्टेशन पर देहान नहीं है मैं प्लांटेशन जिना होने के बराबर हैं बैक्स मैंने देखी है स्टेट बैंक आफ पाकिस्तान के बारे में लेकिन अभी नहीं है वो बनेगी तो फिर उसके बाद हो जाएगी अभी तक तो बहरी आए के नहीं सबसे उची है ठीक हो गया जी अच्छा लगा आपसे बात करके बड़ी चीजें थी जो आपके साथ डिसकस की कराची के लोगों से जानते हैं यूथ जो यहां की है वो क्या राय रखती है उनसे भी बात करते हैं बहुत शुक्रिया अस्वालेकूम आपका नाम उमर क्या करते हैं अच्छा हम बेसिकली लाहोर से आए हैं सोचल मीडिया पे हमारा एक जैनल है यूट्यूब पे रियल डीवी के नाम से और मंबई एक ही एरिया था एक ही था आज आप क्या समयते हैं कराची डिवेलपमेंट के हवाले से कहां खड़ा है और मंबई कर डिवेलपमेंट के हवाले से कहां खड़ा है डिवेलपमेंट के हसाब से तो मंबई तो बहुत काफी ही आगे है ठीक है बेसिक जो प्रॉब्लम क के लिहाद से पाकिसान का सबसे बड़ा सबसे बड़ा चाहर है तकरिबां कह सकते हैं तीन करोड़ तक अबादी पहुंच के लोग कहते हैं ठीक है लेकिन इस प्रॉब्लम ही कि कोई क्रांस्परिशन नहीं है मुझे अगर लांडी